हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं kamaljeet sir स्वागत करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग compoundinterest चक्रवृद्धि ब्याज type 4, इससे पहले हम लोग type 4 के 1 से लेकर के 20 तक क्वेश्चन कर चुके हैं। आज हम लोग 21 से आगे करेंगे और type 4 को आज ख़त्म करेंगे। आज हम लोग 21 से लेकर के जितने भी टोटल क्वेश्चन type 4 में बचे हुए हैं सारे के सारे आज कर लेंगे। बुक किरण पब्लिकेशन 9500 प्लस वाले बुक से करेंगे। तो बिना देर किए एक बात, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पहले आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर लो। जो नए हैं वो वीडियो के अंत में जाकर के इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और उनको वीडियो पसंद आया तब। तो बिना देर किए इस वीडियो को शुरू करते हैं और लेते हैं क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21, यदि किसी राशि पर 5% वार्षिक दर से 2 वर्ष का साधारण ब्याज 50 रुपया हो, तो 2 वर्ष का साधारण ब्याज 50 रुपया है, यानी हर साल का साधारण ब्याज 25-25 रुपया होगा, चूँकि हर साल का साधारण ब्याज बराबर होता है। और 2 साल का अगर 50 है तो एक साल का 25 होगा। दोस्तों रेट कितना है? 5%। 5% का मतलब 1/20। अब इसके पहले, अब ये हमारा साधारण ब्याज दो, दो वर्ष का 50 रुपया है, चक्रवृद्धि ब्याज क्या? ब्याज पर ब्याज। तो इसके पहले कोई ब्याज नहीं, तो पहले साल तो कोई एक्स्ट्रा ब्याज नहीं मिलेगा, तो पहले साल का जो साधारण ब्याज है वही चक्रवृद्धि ब्याज होगा। दूसरे साल ब्याज हमें मिलेगा किस पर? इस पर। रेट हमारा क्या है? वन बाई ट्वेंटी, पच्चीस का आधा साढ़े बारह, यानी इसको हम लोग लिख सकते हैं 1.25। आप हल कर लोगे इसको, 25 में 20 से भागा दोगे एक रुपया पच्चीस पैसा आएगा, क्योंकि 25 का आधा कितना होगा? साढ़े बारह, एक अंक के बाद दशमलव इधर घसकेगा तो 1.25। ये क्वेश्चन ये हो गया हमारा 2 साल का चक्रवृद्धि ब्याज। अगर आप इसे जोड़ देते हैं तो 25 25 50, 50 एक इक्यावन रुपया पच्चीस पैसा, ये हमारा हो गया 2 साल का चक्रवृद्धि ब्याज, option number B. Next question लेते हैं क्वेश्चन नंबर 22 दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 22 कहता है 3 वर्ष के लिए किसी राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर। तो हमने आपको बताया था 3 वर्ष के लिए क्या होता है, पी आर वाई सौ का होल स्क्वायर तीन सौ प्लस आर बाई हंड्रेड, ये 3 साल के लिए होता है चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के अंतर का फॉर्मूला। डिफरेंस कितना है दोस्तों, लिख लेंगे 186, प्रिंसिपल निकालना है, रेट है 10, दस दहे के 100, नीचे 100 का स्क्वायर, 10% है तो तीन सौ दस बाई सौ, काट दीजिए, 0 से 0 कट गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया, इकतीस छक्का, यानी पी बराबर एक हज़ार और छः यानी छः हज़ार। इसको याद कर ले आप लोग, हम बार बार इसे बोलते हैं, रिमेंबर कर लीजिए इसको, हर हाल में याद रखिए इसे। Next question, question number 23। Question number 23 कहता है कि 15,000 रुपये की राशि पर 2 वर्ष के सी आई यानी चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच 96 रुपया का अंतर है, तो ब्याज की दर क्या होगी। आपको पहले भी हमने बताया 15,000 रुपया है, इसका फाइनल रेट नहीं पता है तो रेट तो सेम ही होगा, तो आर गुणे आर बटा सौ, गुणे सौ, आर बाई सौ का होल स्क्वायर बराबर कितना, जो भी इसका क्या है परसेंटेज है, डिफरेंस है, या आप फार्मूला डी बराबर P into R by hundred का स्क्वायर भी कर सकते हैं। हल करिए, दो जीरो से दो जीरो कट गया, पच्चीस चौक सौ, पच्चीस छक डेढ़ सौ, सोलह छक छियानवे, आर स्क्वायर बराबर सोलह चक चौंसठ, आर बराबर आठ परसेंट। ये हमारा हो गया। आप इस पर भी बैठा सकते हैं दोस्तों, वही चीज़ है, सिर्फ हमने फाइनल रेट आपको निकालना सिखाया था, इसलिए कि जब रेट अलग-अलग दे दे तब आप फंसे नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। देखिए ट्वेंटी फोर भी सेम क्वेश्चन है दोस्तों, बासठ सौ पचास रुपया पर आठ प्रतिशत की दर से दो साल के सी I S I का डिफरेंस। फार्मूला लगा देते हैं, डी बराबर पी आर बाई हंड्रेड का स्क्वायर, तो आर का अठी अठी चौंसठ, बाईस सौ, तो सौ का स्क्वायर, तो दो बार सौ लिखेंगे। फार्मूला आपको पता है, हम बार बार लिख रहे हैं तो थोड़ा सा आप लोग फार्मूला को ध्यान में रखिए, तब ज़्यादा आसान होगा। काट दीजिए अगर कटता है तो, जीरो से जीरो, पच्चीस पच्चीस से छः सौ पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, सोलह चक चौंसठ, पाँच पचे पच्चीस, पाँच दूनी दस, दो अठी सोलह, आठ पचे चालीस। तो साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज का डिफरेंस क्या हो जाएगा दो साल के लिए, चालीस रुपये। Option number B. Same question है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, थोड़ा सा डिफरेंट है। कहता है दो साल का एस आई चौदह सौ, देखिए फिर वही चीज़ अभी जो हमने पहला क्वेश्चन आज लिया था, चौदह सौ दो साल का है तो हर साल सात सात सौ होगा, ये तो फिक्स है। और दो साल का, दो साल का चौदह सौ उनचास है, तो यहाँ तक तो फिक्स है, यहाँ तो नहीं आएगा, ये जो उनचास आएगा यही आएगा, क्योंकि इसी पर ब्याज लग रहा है। तो कितना लग रहा है, प्रतिशत दर आपको निकालना है। उनचास रुपया ब्याज लिया कितना पर, सात सौ पर, तो सौ पर जीरो जीरो सात सत्ते उनचास, यानी कितना दोस्तों, सेवन परसेंट का इंटरेस्ट, यानी option number A. Question number twenty six करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कहता है कि बी ने ए से छः प्रतिशत वार्षिक के साधारण ब्याज पर पाँच हज़ार उधार लिया। मतलब हमने किसी से साधारण ब्याज पर लिया और फिर उसी को क्या किया, चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार दे दिया। तो पहले तो हम निकाल लेते हैं चक्रवृद्धि ब्याज पर पाँच हज़ार का दो साल का कितना होगा। देखिएगा रेट चक्रवृद्धि ब्याज पर दस परसेंट है, दस परसेंट का मतलब एक बटा दस, तो पहला साल दूसरा साल कितना हो जाएगा दस, यानी पाँच सौ, ये भी पाँच सौ और फिर ये कितना पचास, ठीक है, कितना हो जाएगा पाँच सौ, पाँच सौ, पाँच सौ, यानी टोटल दो साल का कितना हो जाएगा चक्रवृद्धि ब्याज दस सौ पचास। ये सी आई निकल गया। एस आई कितना निकल जाएगा पाँच हज़ार छः प्रतिशत की दर से, ठीक है, दो वर्ष का निकाल लो, सौ छः सौ, दोनों का डिफरेंस, यानी जो डिफरेंस आएगा वही तो प्रॉफिट में जाएगा, बी का प्रॉफिट होगा तो बी का प्रॉफिट हो जाएगा दस सौ पचास बी को मिला और बी ने ए को कितना दिया छः सौ, यानी चार सौ पचास रुपया का क्या हो जाएगा दोस्तों प्रॉफिट, यानी option number C. Question number twenty seven, question number twenty seven next लेते हैं। कहता है तीन वर्ष के लिए तथा दो वर्ष के लिए सी आई और एस आई के बीच के अंतर का अनुपात है। तो तीन वर्ष का क्या होता है फॉर्मूला दोस्तों, पी इंटू आर बाई सौ का होल स्क्वायर इंटू तीन सौ प्लस आर बाई सौ। और दो साल का सी I S I का डिफरेंस क्या होता है, P by R by hundred का स्क्वायर। तो तीन साल के डिफरेंस का कितना है तेईस रुपया और दो साल का सात, यहाँ से ये कट जाएगा, सात से ही गुणा हो जाएगा सत्तिया इक्कीस सौ प्लस सेवन are, और ये तेईस से सौ गुणा होगा तेईस सौ, ठीक है। तो सेवन आर बराबर कितना होगा दो सौ, आर बराबर कितना होगा दो सौ बटा सात परसेंटेज, यानी ऑप्शन नंबर ए। पूर्णतः फार्मूला बेस्ड है। तीन साल के सी I S I का डिफरेंस, दो साल के सी I S I का डिफरेंस, यहाँ दिया गया है कि दो वर्ष तीन वर्ष के लिए तथा दो वर्ष के लिए सी आई और एस आई के अंतर का अनुपात, तो ये तीन साल के सी I S I का अंतर है और दो साल के सी I S I का अंतर है, लिख करके हमने सिर्फ फार्मूला बैठाया और हल किया है दोस्तों। ये हमारा सॉल्यूशन हो गया क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। दोस्तों अगर आपको कहीं भी समझ में नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको कहाँ प्रॉब्लम हो रहा है, तो उस चीज़ का को सॉल्व किया जाएगा। तो question number twenty eight, question number twenty eight कहता है ब्याज की दर क्या होगी यदि किसी निश्चित राशि पर तीसरे वर्ष में दो हज़ार रुपया साधारण ब्याज मिलता है। जैसे कुछ समझ लीजिए बात को, अगर तीसरे वर्ष में दो हज़ार तो दूसरे वर्ष में भी तो दो हज़ार मिला होगा और पहले वर्ष में भी तो दो हज़ार साधारण ब्याज मिला होगा। क्योंकि साधारण ब्याज हर साल समान होता है दोस्तों, साधारण ब्याज हर साल समान होता है। अगर तीसरे वर्ष उसने दो हज़ार रुपया कमाया है तो उसी डेट से पहले दूसरे वर्ष का भी दो हज़ार, पहले वर्ष का भी दो हज़ार। अब कहता है और दो वर्षों के बाद इकतालीस सौ साठ रुपया चक्रवृद्धि ब्याज मिलता है। अब इसी पर हम सिर्फ दो साल की अगर चर्चा करें तो दो साल के लिए हमें क्या मिलने वाला है, दो साल के लिए इकतालीस सौ साठ, तो बीस बीस चार सौ और एक सौ साठ हमें मिल गया। रेट कितना हो जाएगा दोस्तों, बस आसान सा तरीका आपको तो पता ही है। एक सौ साठ रुपया ब्याज मिला है दो सौ, दो हज़ार पर, तो सौ पर दो एक तीन जीरो कट गया, दो अठी सोलह, तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा ए, आठ प्रतिशत दोस्तों। Question number twenty nine, question number twenty nine क्या कहता है दोस्तों, क्वेश्चन कहता है कि ब्याज दर क्या होगा यदि एक निश्चित राशि पर तीन वर्ष का साधारण ब्याज छः हज़ार रुपया। हमने अभी जस्ट बताया है तीन वर्ष का साधारण ब्याज छः हज़ार है तो हर वर्ष दो दो हज़ार, ठीक है। और दो साल का कितना हो जाएगा दोस्तों, यहाँ तक लेंगे दो साल का, तो दो साल का इकतालीस सौ साठ, वही क्वेश्चन है दोस्तों, यानी एक सौ साठ, यानी इसका भी रेट क्या आ जाएगा एक सौ साठ बट दो हज़ार में तो सौ में, दो अठी सोलह। सेम क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन, थोड़ा सा का डिफरेंस किया था, बाकी सारी चीज़ें वही है, ट्वेंटी एट और ट्वेंटी नाइन सेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, question number thirty. Question number thirty कहता है दोस्तों कि बारह हजार रुपये के एक मूलधन पर बीस परसेंट की वार्षिक दर से चार वर्षों के लिए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर क्या होगा। कितने वर्षों के लिए, चार वर्षों के लिए क्या होगा दोस्तों। तो चार वर्ष के लिए तो सीधा सा आप ऐसे ही कर लो, बारह हजार रुपया रेट हमारा बीस परसेंट है, तो बीस परसेंट का मतलब एक बटा पाँच। तो चार साल का अगर हमें निकालना होगा दोस्तों तो थोड़ा सा तो आप लेंदी होगा ही होगा, चार साल जैसे ही है। तो एक बटा पाँच, तो एक बटा पाँच चौबीस पचे बीस से यहाँ भी चौबीस सौ, यहाँ भी चौबीस सौ, और यहाँ भी जो आएगा तीसरे साल का वो भी चौबीस सौ, और चौथे साल का भी चौबीस सौ। अब क्या जानते हैं चक्रवृद्धि ब्याज के बारे में हम लोग कि ब्याज पर जो ब्याज मिले वो चक्रवृद्धि ब्याज कहलाता है। तो इसके पहले तो कोई ब्याज नहीं, तो यहाँ इसका ब्याज मिलेगा, तो इसका ब्याज कितना मिलेगा एक बटा पाँच, तो पाँच एक बटा पाँच, तो एक बटा पाँच का कितना हो जाएगा पाँच चक बीस, पाँच चक बीस, यहाँ ध्यान देंगे थोड़ा सा, पाँच चौक बीस, पनी अठी चालीस, चार सौ अस्सी। अब इस साल में क्या होगा, एक दो तीन, यानी इसका भी चार सौ अस्सी, इसका भी चार सौ अस्सी, और इसका कितना हो जाएगा पाँच नमा पैंतालीस और पाँच छक तीस। अब यहाँ पर आइएगा तो इसका भी चार सौ अस्सी, दूसरे का भी चार सौ अस्सी, तीसरे का भी, सॉरी दोस्तों, एक दो तीन गो चार सौ अस्सी, एक दो तीन गो है तो तीन गो ninety six, ninety six, ninety six. इसका क्या होगा, छियानवे है तो छियानवे का पाँच कितना हो जाएगा, पाँच दूनी पाँच इकाई पाँच, पैनमा पैंतालीस, पाँच दूनी दस। अब इसे आप जोड़ दीजिए, सी I S I का डिफरेंस, तो सी I S, ये तो सी आई हो गया चार साल का, एस I sorry ये तो एस आई हो गया, तो इसे तो हम लोग लेंगे नहीं, तो हम लोग को जोड़ना क्या होगा, इतनों को जोड़ देना होगा। तो कितना हो जाएगा, जोड़ते हैं इसको, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी चार सौ अस्सी गुणे छः, एक दो तीन चार, यानी छियानवे गुणे चार प्लस उन्नीस पॉइंट टू, ये सी I S I का डिफरेंस हो गया चार साल का। अब छः जीरो जीरो, छः अठारह अड़तालीस के आठ बाकी चार, छः चक चौबीस चार, छः चक चौबीस के चार बाकी दो, नौ चक छत्तीस और दो और उन्नीस पॉइंट टू, टू नौ चार तेरह, आठ आठ सोलह एक सत्रह एक अठारह का आठ बाकी एक, आठ तीन ग्यारह एक बारह दो बाकी एक दो एक तीन, बत्तीस सौ तिरासी रुपया बीस पैसा, ऑप्शन नंबर डी। इसके लिए यही सबसे परफेक्ट तरीका है दोस्तों, कैलकुलेशन कम रहेगा, आसान होंगे जोड़ने घटाने में। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी नंबर था। कितना number question? Thirty number question था दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या कहता है दोस्तों, पढ़ लें। पच्चीस हज़ार रुपया पर एक वर्ष के लिए बीस प्रतिशत की दर से अर्धवार्षिक रूप से संयोजित। अगर पच्चीस हज़ार रुपया है, अगर अर्धवार्षिक संयोजित होगा दोस्तों तो टाइम कितना होगा, दो अर्धवार्षिक हो जाएगा और रेट क्या होगा, टेन परसेंट हो जाएगा, यानी वन बाई टेंथ हो जाएगा। अगर आप डायरेक्ट इसका वार्षिक निकालते हैं तो जो एस आई होगा बीस परसेंट की दर से एक साल का जो एस आई होगा वही चक्रवृद्धि ब्याज होगा। तो यहाँ उतना करने की ज़रूरत नहीं है, दो साल का निकालना है तो दस परसेंट हो गया तो जो दो बार आएगा वन बाई टेन यानी पच्चीस सौ, यहाँ भी पच्चीस सौ, यहाँ वन बाई टेन कितना होगा ढाई सौ। अब दो वर्ष के लिए ए, जब अर्धवार्षिक होगा तो इसका टोटल चक्रवृद्धि ब्याज इतना होगा, लेकिन जब वार्षिक कैलकुलेट करना होगा तो इतना होगा, तो दोनों का डिफरेंस कितना हो जाएगा, सिर्फ ढाई सौ रुपया हमारा डिफरेंस होगा। तो option number B. Next question, question number thirty लेते हैं दोस्त, थर्टी वन टू लेते हैं। कहता चार हज़ार रुपये के मूलधन पर तीस परसेंट वार्षिक दर से तीन वर्षों का सी I S I का डिफरेंस। फार्मूला आप लोग साथ में लिखेंगे, याद होना चाहिए। अब दोस्तों बहुत बार हम लोग कर चुके हैं ये फार्मूला, हमें अब याद हो जाना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। डिफरेंस हमें निकालना है, प्रिंसिपल हमारा चार हज़ार हो गया, रेट तीस है तो तीस का स्क्वायर नौ सौ, सौ का स्क्वायर डबल सौ लिखेंगे, गुने तीन सौ तीस बाई सौ, तीन जीरो दो पाँच एक छः, दो दो चार दो छः, नौ चक छत्तीस और गुणे तैतीस। अब इसे गुणा करिएगा तो छः तिया अठारह का आठ बाकी एक, तीन तिया नौ और छः तिया अठारह, अठारह नौ सत्ताईस और एक, अट्ठाईस की आठ बाकी दो, तीन तिया नौ दो ग्यारह, यानी ग्यारह सौ अट्ठासी रुपया क्या होगा दोस्तों, हमारा चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के तीन वर्षों का अंतर होगा। ये था क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। इस टाइप, टाइप फोर का लास्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। ये हमारे type 4 का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, थर्टी थ्री, और बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है दोस्तों। पंद्रह हजार रुपये की राशि को सोलह प्रतिशत वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार दिया जाता है, दूसरे वर्ष और तीसरे वर्ष के ब्याज में अंतर क्या होगा। ये तरीका हमें इस पे अपनाना होगा दोस्तों। पंद्रह हजार है, सोलह परसेंट है, सोलह परसेंट का मतलब सोलह बाई सौ यानी चार चौक सोलह, चार पच्चीस से सौ यानी चार बट्टा पच्चीस। तीन साल का निकालना होगा दोस्तों, एक दो तीन, अब इसका चार बटा पच्चीस करेंगे दोस्तों तो ये पच्चीस छक डेढ़ सौ, छः छक चौबीस सौ, इसको हल कर लीजिएगा, पंद्रह हज़ार गुणे चार बटा पच्चीस, ये आ जाएगा चौबीस सौ, ये भी चौबीस सौ, ये भी चौबीस सौ दोस्तों। अब इस पर भी चार बटा पच्चीस कीजिएगा तो पच्चीस चक सौ, चौबीस चक छियानवे, यानी थ्री एटी फोर आ जाएगा। इसको भी आप हल करके देख सकते हैं दोस्तों, चार बटा पच्चीस निकालिएगा। अब यहाँ भी निकालिएगा तो थ्री एटी फोर, इसका भी थ्री एटी फोर, और इसका निकालिएगा तो आ जाएगा इकसठ पॉइंट फोर फोर। ठीक है, अब हमें क्या करना है यहाँ पर, दूसरे वर्ष और तीसरे वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर। तो देखिए दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज इतना है और तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज इतना है, तो इन दोनों को डिफरेंस जब हम लोग करेंगे और इनका डिफरेंस निकाल देना है तो ये पूरे को जोड़ करके इसमें से घटा देंगे, तो इतना लफड़ा नहीं करना है। देखिए चौबीस सौ और तीन सौ चौरासी है, चौबीस सौ तीन सौ चौरासी ये कॉमन है तो ये हट जाएगा तो बच जाएगा सिर्फ कितना, दोनों का डिफरेंस तीन सौ चौरासी और इकसठ रुपया चौवालीस पैसा, फोर फोर चार एक पाँच आठ छः चौदह तीन एक चार, यानी चार सौ पैंतालीस पॉइंट फोर फोर, यानी हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बता। अगर अच्छा लग रहा है आपको हमारे द्वारा बताए गए क्वेश्चंस के तरीके तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और जो भी दोस्त इस वीडियो को पहली बार देखे हैं, अगर वो उनको उन्हें अच्छा लगा है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे दोस्तों। सब्सक्राइब करने में तो ना तो आपको पैसा पैसा लगता है, और सब्सक्राइब अगर करेंगे तो थोड़ा हमें फ़ायदा हो जाएगा और हम मोटिवेट होंगे इसी तरह के वीडियो बनाने के लिए। तो तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।